आज हम बात करेंगे फेक एआई detectors टूल्स के बारे में। कैसे एआई detectors टूल्स ने बिगनर्स का दिमाग खराब किया हुआ है, कैसे ये एक बिजनेस मॉडल बना जो लोगों के सेंटिमेंट्स के साथ खेलकर उन्हें बस दो कलर कोड्स में उलझाया हुआ है, और ये कलर कोड्स हैं रेड और ग्रीन। इन कलर कोड्स पर भी मैं आऊँगा, बट पहले मैं आपको इस वीडियो का कॉन्टेक्स्ट समझा देता हूँ। अब आपने इस वीडियो को देखने का डिसीजन लिया है तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना कि वीडियो देखने के बाद आपको पता चले यार ये तो मेरे काम की नहीं थी। सो, अगर आप एक कंटेंट राइटर हैं, blogger हैं, तो आप एआई का थोड़ा बहुत तो यूज़ करते ही होंगे आर्टिकल्स वगैरह लिखवाने के लिए, जैसे चैट जीपीटी, जेमिनाई या फिर किसी और टूल का। आपने ऐसे भी बहुत से यूट्यूबर्स की वीडियोस देखी होंगी जहां ये बताया जाता है कि एआई से लिखे कंटेंट को एआई डिटेक्शन टूल में डालो तो वहां पर ह्यूमन रिटर्न स्कोर 60%, 70% या फिर 80-90% से ज़्यादा आना चाहिए, या फिर कोई कोई कहता है कि 100% ही आना चाहिए, तभी आपको एडसेंस का अप्रूवल मिलेगा। मतलब कि जब वो एआई डिटेक्टर टूल्स आपके लिखे हुए कंटेंट को जो आपने चैट जीपीटी या किसी और टूल से लिखवाया है, जब वो चेक करे तो वहाँ पर स्कोर 100% के आसपास हो या 60-70% के आसपास हो और कलर कोड ग्रीन हो, रेड ना हो। और अगर कंटेंट ह्यूमन रिटर्न नहीं आ रहा तो उस कंटेंट को अगेन किसी और एआई टूल जैसे क्विलबोट में रिफ्रेज करवाओ या फिर किसी AI content to humanizer text tool से ह्यूमन रिटर्न करवाओ और फिर से एआई डिटेक्शन टूल में उसे चेक करो। फिर आपने देखा होगा वो यूट्यूबर्स दिखाते हैं कि उनका 100% ह्यूमन रिटर्न कंटेंट आता है और आप खुश हो जाते हो। आप भी उसी यूट्यूबर की तरह करते हो और दिन के 20-20 आर्टिकल लिखवाते हो और अपने ब्लॉग पर पब्लिश करते हो। आप उस 20 में से एक भी आर्टिकल को रीड नहीं करते, बस एक अंधा भरोसा होता है कि भाई मैंने यूट्यूब पर देखा है, मैं तो सही कर रहा हूँगा। पर आपका ये भरोसा बहुत जल्दी टूट जाता है जब आप देखते हो कि इतने सारे आर्टिकल लिखने के बाद भी आपके कुछ आर्टिकल्स इंडेक्स ही नहीं हुए या फिर सर्च रिजल्ट्स में ही नहीं आए, और या फिर आ भी गए तो रैंक नहीं हुए। तो ये जो वीडियो है ये इसी प्रॉब्लम के सोल्यूशन पर है। ये आपके दिमाग से एआई डिटेक्टर टूल्स का भूत उतार देगी। I hope ऐसा हो जाए लास्ट तक, इसलिए पूरी वीडियो देखना, स्किप मत करना, अदरवाइज तो समझ नहीं पाओगे और फिर कमेंट में लिखोगे यार मुझे कुछ समझ नहीं आया। ठीक है, तो सोल्यूशन को समझने से पहले हमें यह समझना चाहिए कि एआई टेक्स्ट डिटेक्टर टूल्स काम कैसे करते हैं। मैं बहुत डीप नहीं जाऊंगा और ना ही टेक्निकल वर्ड्स का ज़्यादा यूज़ करूंगा। बहुत ही आम भाषा में हम एआई टेक्स्ट detectors टूल्स को डिकोड और ये समझेंगे कि आखिर ये काम कैसे करते हैं। एआई डिटेक्शन टूल्स का मतलब है ऐसे टूल्स जो दिए गए कंटेंट को चेक करके ये बताते हैं कि वो किसी एआई टूल ने लिखा है या फिर किसी ह्यूमन ने। और इसके लिए एआई टूल्स यूज करते हैं मशीन लर्निंग और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग को। मशीन लर्निंग की हेल्प से ये टूल ये चेक करते हैं कि उन्हें जो सेट ऑफ टेक्स्ट दिया गया है वो उनके ट्रेनिंग डेटा से मैच कर रहा है या नहीं। अब यहाँ पे आप पूछोगे कि ट्रेनिंग डेटा क्या होता है। देखो, ट्रेनिंग डेटा का मतलब है कि पहले से जो अवेलेबल डेटा है पूरे इंटरनेट पर वो दे दिया जाता है और उसी पे, उस, उसी डेटा पे ट्रेनिंग कराई जाती है एआई मॉडल की थ्रू एल्गोरिदम्स और बहुत सारे कोड, सेट ऑफ कोड्स होते हैं उनके थ्रू, ठीक है। नेक्स्ट, कंटेंट के लिए प्रिडिक्टिव एनालिसिस किया जाता है, जिससे ये चेक होता है कि कंटेंट में कहीं कोई सरप्राइज एलिमेंट है या नहीं है। ऐसा तो नहीं है कि कंप्लीट आर्टिकल बिल्कुल प्लेन है, एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड जा रहा है, या उसमें कोई ह्यूमन इमोशन नहीं है, कोई भी सरप्राइज एलिमेंट नहीं है, कोई रियल सेट ऑफ एक्सपीरियंस नहीं है। इसके साथ ही दिए गए कंटेंट के पैटर्न्स और सेंटेंस स्ट्रक्चर को भी चेक किया जाता है। उसमें सिमेंटिक मीनिंग को, सेंटेंस स्ट्रक्चर को और लैंग्वेज चॉइस को चेक किया जाता है। और चेक करने के बाद एआई टूल्स के पास जो उनका एग्जिस्टिंग डेटाबेस होता है, जो उनको ट्रेनिंग के टाइम दिया गया, जो मैंने अभी आपको बताया, उससे जो आपने कंटेंट दिया उसको दोनों को आपस में कंपेयर किया जाता है। For example, AI detection tools को पहले से दो तरह के डेटाबेस दिए गए, ठीक है। एक जिसमें सारा का सारा कंटेंट सिर्फ और सिर्फ एआई टूल्स का लिखा हुआ है और एक डेटाबेस जिसमें सारा का सारा कंटेंट सिर्फ और सिर्फ ह्यूमंस ने लिखा हुआ है। अब जो आपने चेक करने के लिए इसे कंटेंट दिया वो कुछ एलिमेंट्स की हेल्प से उसे दोनों डेटाबेस के साथ चेक करेगा, कंपेयर करेगा, और जिस भी सेट ऑफ डेटा से कंटेंट ज़्यादा मैच करेगा एआई डिटेक्शन टूल वही जवाब दे देगा। अब ये कौन से एलिमेंट है जिनकी हेल्प से ये टूल काम करते हैं? देखो, बेसिकली चार elements in AI detection tools की हेल्प करते हैं। आप इन एलिमेंट्स को एल्गोरिथम या फिर सेट ऑफ कोड्स भी कह सकते हैं। ये होते हैं क्लासिफायर्स, एम्बेडिंग्स, परप्लेक्सिटी और बर्स्टीनेस। तो एआई टूल्स की वर्किंग को समझने के लिए हमें इन चारों को भी समझना होगा। डोंट वरी, घबराओ मत, मैं बहुत आसानी से समझा दूंगा आपको। बस आप वीडियो को तसल्ली से और अपना दिमाग खोलकर बिना किसी डिस्टर्बेंस के देखते रहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हैं क्लासिफायर्स। बहुत ही आसान भाषा में समझाऊं तो ये टेक्स्ट यानी जो कंटेंट चेक करने के लिए आप एआई टूल्स को देते हो उस टेक्स्ट को अलग-अलग करते हैं, उस कंटेंट की टोन को चेक करते हैं, स्टाइल, ग्रामर और दूसरी चीज़ों को चेक करते हैं। क्लासिफायर्स टेक्स्ट के पैटर्न्स को पढ़ के ये डिसाइड करते हैं कि उनके पास जो डेटाबेस में एआई और ह्यूमन का कंटेंट सेव है पहले से, नया कंटेंट किससे ज़्यादा मैच कर रहा है। समझ गए? पहले से कंटेंट सेव है उसके पास डेटाबेस में, एक एआई का डेटाबेस है सारा जो कंटेंट उसने लिखा जैसा वो पैटर्न यूज़ करते हैं वो, और एक ह्यूमन का है, ठीक है। जो कंटेंट आपने दिया उससे वो चेक करेंगे। क्या चेक करेंगे? टोन चेक करेंगे, स्टाइल चेक करेंगे, ग्रामर चेक करेंगे थोड़ी बहुत, है ना, और फिर टेक्स्ट को अलग-अलग कर देंगे। उसे कोई मतलब नहीं है कि किसका क्या मीनिंग निकल रहा है, वो सेट ऑफ वर्ड्स देखेंगे, ठीक है, सेंटेंस का स्ट्रक्चर देखेंगे, उसके हिसाब से अलग-अलग करके नए कंटेंट, नया कंटेंट जो आपने दिया है वो किससे ज़्यादा मैच कर रहा है वो एक लेबल लगा देंगे वहाँ। अब बहुत और एग्जाम्पल से समझाऊँ आपको इसको डीपली, तो देखो आपने एआई से कंटेंट लिखवाया, ठीक है, फिर उसे किसी एआई डिटेक्शन टूल में डाला चेक करने के लिए कि वो एआई का आ रहा है या ह्यूमन का आ रहा है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हो क्लासीफायर एक्टिवेट हो जाते हैं, है ना। अब बटन पे जब आप क्लिक करोगे तो बैकएंड में तो कोड ही है ना, वो कोड ही ट्रिगर होगा ना जब आप सबमिट पे क्लिक करोगे, है ना। तो जैसे ही आपने सबमिट पे क्लिक किया, क्लासीफायर एक्टिव हो गए, वो डेटा को कलेक्ट करना शुरू करते हैं और टेक्स्ट को अलग-अलग ग्रुप में डालने लगते हैं। जितना उसे एआई वाला कंटेंट लगता है उसे एआई ग्रुप में, और जितना ह्यूमन वाला कंटेंट लगता है उसे ह्यूमन वाले ग्रुप में। और अगर ऐसा कोई कंटेंट मिलता है जो उनके डेटाबेस में पहले से सेव ही नहीं था, ना तो एआई वाले डेटाबेस से मैच कर रहा है ना ह्यूमन वाले से मैच कर रहा है, तो वो उसको अनलेबल्ड ग्रुप में डाल देते हैं। फिर इस डेटा की प्रोसेसिंग की जाती है। बेसिकली होता कुछ नहीं है, टेक्स्ट को क्लीन किया जाता है, उसमें से पंक्चुएशंस हो गई उनको हटा दिया जाता है, वर्ड्स को नॉर्मलाइज कर दिया जाता है, और फिर ये देखा जाता है कि अब जो पैटर्न बन रहा है सारे कंटेंट का वो कौन सा बन रहा है, एआई वाला बन रहा है या फिर ह्यूमन वाला बन रहा है। और जो भी बनता है उसकी क्लासिफिकेशन कर दी जाती है, लाइक ह्यूमन रिटर्न और एआई रिटर्न। तो ऐसे क्लासिफायर्स काम करते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा। चलो अब नेक्स्ट समझते हैं। अगला है एम्बेडिंग्स। एम्बेडिंग्स वर्ड्स और फ्रेजेस को नंबर्स में कन्वर्ट करता है सो that उन्हें एक हाई डिमेंशनल स्पेस में मैप किया जा सके। <laughs> नहीं समझे? सर के ऊपर से गया ना? चलो कोई बात नहीं, आसान भाषा में समझाता हूँ। आप दो कॉन्सेप्ट को समझो, पहला वेक्टर रिप्रेजेंटेशन और सेकंड सिमेंटिक वेब। इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं, तब आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। समझो कि तुम्हारे पास एक बड़ा व्हाइट बोर्ड है, ठीक है, और तुम्हें वर्ड्स को वहां पे पॉइंट के रूप में प्लॉट करना है। मान लो आपने जो कंटेंट चेक करने के लिए एआई टूल को दिया, उसने उस कंटेंट के हर एक वर्ड को अलग-अलग कर दिया। एआई टूल्स जो भी हैं वो मीनिंग नहीं समझते, इमोशन नहीं समझते, वो वर्ड्स टू वर्ड चलते हैं, इसलिए उन्होंने वर्ड को अलग-अलग कर दिया, ठीक है। अब सपोज उसमें कुछ वर्ड्स थे, लाइक जो मतलब जो आपने कंटेंट दिया था उसमें कुछ वर्ड्स थे, ये सपोज करो, और वो वर्ड्स कौन से थे, कोई भी मान लो, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है king, queen, man, women, prince और प्रिंसेस, ठीक है। अब हर वर्ड का एक पॉइंट होगा जिसमें उसका मीनिंग और उस वर्ड का यूज किस तरह होता है वो सब कंसिडर किया जाएगा। ये सब कुछ ट्रेनिंग डेटा में दिया जाता है एआई को। अब वेक्टर रिप्रेजेंटेशन के एग्जाम्पल की बात करते हैं। मान लो हमें किंग और क्वीन को बोर्ड पे प्लॉट करना है, लगाना है, ठीक है। दोनों का मीनिंग थोड़ा मिलता जुलता है क्योंकि दोनों ही रॉयल होते हैं, है ना। किंग और क्वीन नॉर्मल जो लोग हैं उनसे हटके हुए ना, वो एक मिडिल क्लास फैमिली हो गई, ये रॉयल खानदानी लोग हो गए, है ना। तो दोनों का मीनिंग थोड़ा मिलता जुलता है क्योंकि दोनों ही रॉयल होते हैं, इसलिए हम किंग और क्वीन को बोर्ड पर एक दूसरे के पास रखेंगे, लेकिन दोनों में एक डिफरेंस भी रहेगा। क्या किंग मेल है और क्वीन फीमेल है, इसलिए पास तो रखेंगे लेकिन बीच में थोड़ा डिस्टेंस भी होगा दोनों के। इसे कहते हैं वेक्टर रिप्रेजेंटेशन। चलो अब समझते हैं कि सिमेंटिक वेब का क्या मतलब है। देखो जो हमने वर्ड्स लिए थे जो एग्जाम्पल के लिए, उसमें से हमारे पास और भी अभी वर्ड्स हैं। कौन से? मैन, वुमेन, प्रिंस और प्रिंसेस। मैन को हम किंग के पास प्लॉट करेंगे और वुमेन को क्वीन के पास, क्योंकि दोनों सिमेंटिकली सिमिलर हैं। क्यों? क्योंकि किंग मैन ही हो सकता है और मैन ही किंग हो सकता है, है ना। आदमी ही तो होगा ना राजा, आज जो औरत है वो थोड़ा ना राजा, उसको थोड़ा ना राजा कह सकते हैं, उसको तो क्वीन कहेंगे, रानी कहेंगे, है ना। तो वही चीज़ हम वुमेन को किंग नहीं कह सकते। ऐसे ही क्वीन वुमेन ही हो सकती है और वुमेन ही क्वीन हो सकती है। सेम ऐसे ही प्रिंस को किंग के पास और प्रिंसेस को क्वीन के पास रखेंगे। समझ रहे हो ना? थोड़ा अपना दिमाग भी लगाना, मैं बहुत डिटेल में हर एक वर्ड टू वर्ड नहीं समझाऊंगा। आप खुद से दिमाग लगाओगे, सोचोगे, समझोगे, तभी आपका दिमाग खुलेगा। अगर पहली बार में वीडियो समझना है तो दोबारा से देखना, ठीक है। अब इस प्रोसेस को फॉलो करके जितने भी वर्ड्स का मीनिंग थोड़ा मिलता जुलता होता है उनको हम बोर्ड पे एक दूसरे के पास रखेंगे ताकि एक तरह से एक सिमेंटिक वेब बन जाए। इस वेब में जो वर्ड्स एक दूसरे से रिलेटेड हैं, कनेक्टेड हैं, जैसे कि अपना किंग और क्वीन एक जैसे लगते हैं, रॉयल फैमिली से हैं, है ना, रॉयल वहाँ से हैं, वो पास रहेंगे और जो अलग हैं वो दूर रहेंगे। यही होता है सिमेंटिक वेब का कॉन्सेप्ट। अब अक्सर ब्लॉगर्स को आपने देखा होगा कि जिस सिमेंटिक एसईओ की ये बात करते हैं उसमें भी यही सेम प्रोसेस ही फॉलो होता है। वहाँ भी कंटेंट में उन वर्ड्स को, कीवर्ड्स को इंक्लूड किया जाता है जो सिमेंटिकली कंटेंट को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। लाइक अगर आप इंडिया में एप्पल्स पर कोई आर्टिकल लिखोगे तो आपको उन स्टेट्स के बारे में भी लिखना पड़ेगा जहां एप्पल ज़्यादा होता है, लाइक जम्मू कश्मीर, हिमाचल, है ना। क्योंकि देखो गूगल कीवर्ड नहीं समझता। पहले होता था ऐसा कि भाई कीवर्ड जिसने जितना बार डाल दिया उसका आर्टिकल रैंक कर गया। अब ऐसा नहीं होता। आपको कीवर्ड पे काम नहीं करना, आपको टॉपिक पे काम करना है और उस टॉपिक में जो भी कवर हो सकता है उससे रिलेटेड जो कुछ भी है वो सब वहाँ पे आएगा। अब जैसे मैंने आपको यहाँ पे एग्जांपल दिया एप्पल का, तो भाई एप्पल अगर एप्पल के बारे में अगर बात हो रही है तो वहाँ पे उस कुछ फ्रूट्स के बारे में बात होगी, एप्पल के कुछ जो बेनिफिट्स हैं उनके बारे में बात होगी, एप्पल कहाँ पे उगता है उसके बारे में बात होगी, इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हो तो कौन से स्टेट्स में ज़्यादा होता है, कैसा उसको मॉइस्चर चाहिए, कैसा, वो सब चीज़ों के बारे में कुछ ना कुछ बात होगी, वो वर्ड सारे वहाँ पे इंक्लूड होंगे, तब एक सिमेंटिक वेब बनेगा, तब उस कंटेंट का लगेगा गूगल को कि हाँ ये एक फुली, एक फुल कंटेंट है, है ना, एक कंप्लीट कंटेंट है, एक हेल्पफुल कंटेंट। I hope अब आप ये समझ पाए हो कि एआई डिटेक्शन टूल्स के लिए एम्बेडिंग एलिमेंट कैसे काम करता है, कंटेंट को कैसे पहचानता है, क्योंकि एआई टूल्स बिना सही प्रॉम्प्ट के खुद से सिमेंटिकली स्ट्रॉन्ग कंटेंट नहीं लिख सकते, बट एक ह्यूमन ब्रेन लिख सकता है। चलो, वेक्टर रिप्रेजेंटेशन और सिमेंटिक वेब को क्रिएट करने के लिए फर्दर कुछ एलिमेंट्स होते हैं जो ये चेक करने में हेल्प करते हैं कि कोई कंटेंट एआई से लिखवाया है या फिर ह्यूमन से। ये है word frequency analysis, ngram analysis, syntactic analysis और सिमेंटिक एनालिसिस। बेसिकली देखो, जो वर्ड फ्रिक्वेंसी एनालिसिस है वो चेक करता है कि कौन से वर्ड्स बार बार यूज हो रहे हैं, कौन से रिपीट हो रहे हैं। एआई टूल्स ज़्यादातर कॉमन वर्ड्स या फ्रेजेस पे डिपेंड होते हैं, ठीक है, जिन्हें वो बार बार रिपीट करते हैं। और जो एनग्राम एनालिसिस है वो पूरे फ्रेज को चेक करता है। एक रियल ह्यूमन हमेशा अलग अलग और नई तरह की लैंग्वेज यूज करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप में से 20 सब्सक्राइबर्स को सब्सक्राइब तो कर लिया ना मुझे, नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, तभी तो ऐसी वीडियोज़ मैं बना पाऊंगा। अच्छा, मैं कह रहा था अगर आप में से 20 सब्सक्राइबर को मैं एक ही टॉपिक लिखने के लिए दूं तो आप सब अलग-अलग वर्ड्स का यूज़ करोगे, अलग-अलग फ्रेजेस का यूज़ करोगे, किसी का भी आर्टिकल सेम नहीं होगा। जबकि एक इसका एक लाइव एग्जांपल ले लो यार, अभी मैं आपको बोलूं एप्पल के बारे में सोचो तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक इंसान के दिमाग में apple same size, same colour, same pattern, same उसकी इमेज दिमाग में आएगी। सबके दिमाग में अलग-अलग एप्पल की शेप आएगी, जैसा भी उसने एक्सपीरियंस किया होगा, देखा होगा, है ना। तो यही जो चीज़ है यही ह्यूमन को एआई से अलग करती है, है ना, एआई को ह्यूमन से अलग करती है। सेम वही जो मैंने आपको बताया, जब आपको मैं टॉपिक दूंगा आप लिखोगे तो किसी का भी आर्टिकल सेम नहीं होगा, जबकि एआई टूल एक जैसे फ्रेजेस ही लिखता है। हाँ, अगर आप उसको सेम प्रॉम्प्ट दोगे एआई टूल को तो वो जितनी बार भी सेम प्रॉम्प्ट दोगे वो कुछ सेट ऑफ वर्ड्स आपकी तरफ फेंकेगा, है ना, अलग-अलग लिख के फे-, फेंकेगा, सेम बिल्कुल exact word to word same content produce नहीं करेगा, बट मीनिंग सेम होंगे, फ्रेजेस सेम होंगे बिल्कुल, ठीक है। वो अक्सर सेम ही वर्ड को यूज़ करेगा, वर्ड्स उसके लगभग आप देखोगे सेम ही होंगे। जैसे चैट जीपीटी का आपने देखा होगा, आप रैंडम उसको अगर प्रॉम्प्ट देते हो वो डाइव यूज़ करेगा कि लेट्स डाइव इन, ठीक है, ड्वेल्व यूज़ करेगा, रेल्म यूज़ करेगा, ऐसे कुछ वर्ड्स होते हैं जिनको वो बार बार यूज़ करता है, ठीक है। और यहीं से पहचान होती है एक एआई कंटेंट की और एक ह्यूमन कंटेंट की। तो जो ये एनग्राम एनालिसिस है यही चेक करता है। नेक्स्ट है सिंटैक्टिक एनालिसिस, ये आपके कंटेंट में ग्रामर चेक करता है। एआई टूल ज़्यादातर सेम तरह के सेंटेंसेस बनाते हैं, जबकि ह्यूमन टेक्स्ट में ज़्यादा वैरायटी और कॉम्प्लेक्सिटी होती है और कुछ ग्रामर मिस्टेक्स भी होती हैं। अगर कोई, अ, मतलब बहुत हाई लेवल का ब्रांड नहीं है, है ना, बड़ी कंपनी नहीं है, कोई छोटा कोई इंडिविजुअल है तो उसकी ग्रामर मिस्टेक्स भी हो सकती है, ठीक है। और लास्ट है सिमेंटिक एनालिसिस, जो मैं आपको अभी पहले समझा ही चुका हूँ वो राजा रानी वाली कहानी में। अब बात करते हैं एआई डिटेक्शन टूल्स के थर्ड एलिमेंट के बारे में, जो है परप्लेक्सिटी। ये देखता है कि टेक्स्ट कितना प्रिडिक्टेबल है या कितना समझने के लायक है। जितना ज़्यादा परप्लेक्सिटी होगा उतना ज़्यादा कंटेंट ह्यूमन रिटर्न साउंड करेगा, क्योंकि ह्यूमंस कभी भी प्रिडिक्टेबल कंटेंट नहीं लिखते, उनकी राइटिंग में उतार चढ़ाव रहते हैं, सरप्राइजेज एलिमेंट्स हो सकते हैं, जबकि एआई प्रिडिक्टेबल मैनर में लिखता है। कैसे? एग्जाम्पल से बताता हूँ। देखो, आपको यहाँ पे एक टेबल दिखाई दे रही है, यहाँ पे दो कॉलम्स हैं इस टेबल में। फर्स्ट में है टेक्स्ट विद लो परप्लेक्सिटी, मतलब ऐसा टेक्स्ट जिसे प्रिडिक्ट किया जा सकता है जो एआई ने लिखा है। और सेकंड कॉलम है टेक्स्ट विद हाई परप्लेक्सिटी, जिसे प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता, जो ह्यूमन रिटर्न कंटेंट हो सकता है। अब पहली रो जो एआई का कंटेंट है उसमें एग्जांपल है, मीटिंग टाइम पे शुरू हुई और आधे लोगों ने प्रपोजल को एग्री किया। इस बात को समझना, ठीक है, अपने दिमाग में रखना। अभी मैं नेक्स्ट एग्जाम्पल आपके सामने बोल रहा हूँ। अब अगर इसी लाइन को कोई रियल ह्यूमन लिखता तो वो इसमें कुछ ऐसे एलिमेंट्स ऐड कर सकता था जो स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि मीटिंग जो टेक्निकल प्रॉब्लम्स और पावर कट के कारण डिले हो सकती थी, टाइम पर शुरू हो गई क्योंकि प्रॉब्लम्स को जल्दी रिजॉल्व कर दिया गया, लेकिन आधे लोगों ने प्रपोजल को ही चैलेंज कर दिया। अब यहाँ पे अनप्रिडिक्टेबल जो चीज़ है आपको दिख रही होगी साफ। देखो पहली लाइन में क्या था कि मीटिंग टाइम पे शुरू हुई, टाइम पे शुरू हुई, उससे पहले क्या हुआ क्या नहीं हुआ क्या हो सकता था कुछ एआई ने नहीं लिखा। और आगे लिखा उसने कि आधे लोगों ने प्रपोजल को एग्री किया, है ना। दस लोग थे तो पांच ने एग्री किया, पांच जो थे बचे हैं उन्होंने क्या किया वो चीज़ एआई ने नहीं लिखी। जबकि अगर ह्यूमन उसको लिखता तो वो किस तरह लिखता, लिख सकता था, जो मैंने आपको अभी दिखाया कि मीटिंग टाइम पे शुरू हुई। ह्यूमन ने उसमें क्या ऐड किया कि भाई उसे पता है कि भाई कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स थे, पावर कट था, टाइम पे शुरू हो गई फिर भी क्योंकि उनको रिजॉल्व कर दिया गया। और ये नहीं लिखा कि आधे लोगों ने प्रपोजल को एग्री किया, बल्कि उसने लिखा क्या कि आधे लोगों ने प्रपोजल को ही चैलेंज कर दिया। समझ रहे हो, सरप्राइज भी है, ठीक है, अनप्रिडिक्टेबल मैनर भी है, सब कुछ है। अब देखो एआई टेक्स्ट और ह्यूमन रिटन टेक्स्ट का जो मैंने आपको बताया उसमें मीनिंग सेम है कि मीटिंग शुरू हुई और आधे लोगों ने प्रपोजल से एग्री किया, बट लिखने का तरीका डिफरेंट हो गया दोनों का। एआई ने जहां स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से लिख कर दिया, वहीं ह्यूमन ने उसमें सिचुएशंस को, प्रॉब्लम्स को ऐड किया, जो एक एआई कभी नहीं कर सकता। मैंने आपको अभी समझाया उसके बारे में, है ना। तो ऐसे ही बाकी एग्जाम्पल्स हैं जो आप वीडियो पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके रीड कर सकते हो। अब लास्ट एलिमेंट है बस्टीनेस। ये चेक करता है कि सेंटेंसेस कितने अलग या डिफरेंट है। अभी मैंने आपको बताया कि अगर बीस लोग किसी एक सेम ही टॉपिक पर कुछ लिखेंगे तो हर कोई अलग-अलग वर्ड्स यूज करेगा, अलग-अलग फ्रेजेस यूज करेगा, क्योंकि जब भी एक रियल ह्यूमन लिखता है तो उसमें वैरायटी होती है, सिचुएशनल इवेंट्स हो सकते हैं, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं, जबकि एआई का लिखा हुआ टेक्स्ट रिपीटेटिव ही होता है। इसका भी सिंपल फॉर्मूला है, रिपीटेटिव ही होता है। अब देखो बस्टीनेस का भी सिंपल सा फॉर्मूला है, ज़्यादा बस्टीनेस इक्वल्स टू सेंटेंसेस में ज़्यादा वैरायटी। अब देखो इसका मतलब ये नहीं है कि आप परप्लेक्सिटी और बस्टीनेस को बोलते रहो कि बहुत ज़्यादा रखना, बहुत ज़्यादा रखना, उससे कचरा कर देगा। कोई भी एआई टूल है वो कचरा ही कर देगा, खुद ट्राई करके देखना। अब इस बस्टीनेस को भी हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं। अगेन आपको मैं एक टेबल दिखा रहा हूँ। फर्स्ट कॉलम में है text with low bustiness and second column में है text with high bustiness. Second row देखो, उसको किताबें पढ़ना पसंद है, वो रोज़ पढ़ती है, उसको मिस्टीरियस स्टोरीज अच्छी लगती हैं। रिपीटेटिव स्ट्रक्चर नहीं दिख रहा आपको यहाँ पे, साफ दिखाई दे रहा होगा, है ना। इसको दिमाग में रखना। आगे चलते हैं। अगर एक ह्यूमन रिटर्न कोई कंटेंट होता, अगर इसी लाइन को, इसी, इस सबको एक ह्यूमन लिखता तो उसमें वो बहुत कुछ ऐड कर सकता था। फॉर एग्जाम्पल, हर शाम वो अपनी मिस्ट्री वाले नॉवल के साथ बैठ जाती है, कहानी के ट्विस्ट और टर्न्स में खो जाती है और हर पेज का मज़ा लेते हुए आराम से बैठकर पढ़ती रहती है। दोनों में डिफरेंस आपको साफ दिख रहा होगा। ऐसी कल्पनाएं कोई भी एआई खुद से नहीं कर सकता जब तक उसको सही से प्रॉम्प्ट ना दिया जाए, है ना। अगर आप उसको एक डिटेल्ड प्रॉम्प्ट दोगे तो ही वो ऐसे आउटपुट जनरेट करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा, वो ह्यूमन की तरह नहीं लिख पाएगा। तो अब आप पूरी तरह से समझ चुके हो कि एक एआई कंटेंट डिटेक्टर टूल काम कैसे करता है, वो क्या-क्या चेक करता है, कौन सी कौन सी चीज़ें हैं, है ना। एम्बेडिंग्स हो गई, आपकी परप्लेक्सिटी हो गई, बस्टीनेस हो गया, ठीक है, और फर्स्ट में हमने पढ़ा था क्लासीफायर्स। तो ये सारी चीज़ें आप समझ चुके हो कि एआई टूल के पास क्या-क्या चीज़ें हैं जिनसे वो चेक करेगा। मतलब जो आप कंटेंट उसको दोगे उस कंटेंट को वो क्लासीफायर की मदद से अलग-अलग करेगा, ठीक है। फिर एम्बेडिंग से देखेगा कि उसमें कि सिमेंटिक, सिमेंटिकली वो कितना स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, और उसमें ग्रामर मिस्टेक्स तो नहीं है, रिपीट तो नहीं हो रहा कुछ बार बार। परप्लेक्सिटी से देखेगा कि उसमें आपका कितनी वैरायटी है कंटेंट में, कितनी नहीं है। और बस्टीनेस से देखेगा कि वहाँ पे जो आपका, अ, कंटेंट का स्ट्रक्चर है वो कैसा है। ये सारी चीज़ें एआई कंटेंट detector tools देखते हैं। चलो अब हम समझते हैं कि ये एआई टूल्स कैसे आप लोगों के सेंटिमेंट्स के साथ खेल रहे हैं और लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं। वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बोला था कि एआई डिटेक्शन टूल्स ने आपको कलर कोड्स और परसेंटेज के चक्कर में उलझाया हुआ है और कलर कोड्स की कहानी मैं आपको आगे बताऊंगा। चलो अब समझते हैं कि कलर कोड्स की कहानी क्या है। अब इन कलर्स को देखो, इस ग्रीन और रेड कलर को देखकर आपको क्या लग रहा है? क्या ऐसा फील हो रहा है कि ग्रीन सेफ जोन है और रेड डेंजर जोन है? अब इस वीडियो को पॉज करो और कमेंट करके मुझे बताओ कि आपको ग्रीन कलर सेफ जोन क्यों लग रहा है और रेड जोन अगर डेंजरस लग रहा है तो क्यों लग रहा है। आपके पास 10 सेकंड का टाइम है। चलिए टाइम्स अप। ग्रीन कलर को सेफ, पॉजिटिव ग्रोथ के साथ सिंबलाइज क्यों किया जाता है? इसका बहुत ही सिंपल एग्जांपल है। हम सब जिंदा रहने के लिए खाना खाते हैं और खाने में सब्जियां भी खाते हैं और सब्जियां होती हैं ग्रीन, प्लांट्स होते हैं ग्रीन, नेचर का कलर होता है ग्रीन। ट्रीज जो कार्बन डाइऑक्साइड लेकर हमारे लिए ऑक्सीजन छोड़ते हैं और धूप से हमें बचाते हैं वो भी होते हैं ग्रीन। तो नेचुरली हम ग्रीन कलर को सेफ मानते हैं। हमारा ब्रेन ग्रीन कलर के लिए कोई भी अलर्ट सिग्नल नहीं छोड़ता, उल्टा वो ग्रीन कलर को जल्दी से अडेप्ट कर लेता है। वहीं अगर हम रेड कलर की बात करें तो ये एक स्ट्रॉन्ग कलर है जिसके लिए माइंड बहुत जल्दी अलर्ट सिग्नल छोड़ता है। क्यों? क्योंकि हमारा खून रेड होता है और कोई भी इंसान के खून को बहता हुआ देखकर पॉजिटिव नहीं रह सकता, शांत नहीं रह सकता। खून देखकर हम डर सकते हैं, परेशान हो सकते हैं। इसलिए ह्यूमन ब्रेन को जल्दी अलर्ट करने के लिए रेड कलर का यूज़ किया जाता है। इसका परफेक्ट एग्जाम्पल है ट्रैफिक लाइट्स, जहां ग्रीन का मतलब है अब कोई खतरा नहीं है, आप रोड क्रॉस कर सकते हो, और रेड का मतलब है अभी खतरा है, अभी रोड क्रॉस मत करो। कलर कोड्स की इसी साइकोलॉजी का यूज करके मार्केटिंग कंपनीज ह्यूमन माइंड के साथ खेलती हैं, उनके सेंटिमेंट्स के साथ खेलती हैं। और यही सेम कॉन्सेप्ट अप्लाई होता है नंबर्स और परसेंटेज में। स्क्रीन पर आपको 100% दिख रहा है और साथ ही 10-20% दिख रहा है। आपको ज़्यादा सेटिस्फेक्शन किससे होगी? ऑब्वियसली 100% से। अब इसी कलर कोड और परसेंटेज की साइकोलॉजी का यूज किया गया एआई टेक्स्ट detector tools को बेचने के लिए। जरा सोचो, जब कोविड आया था तो कैसे एक मास्क बनाने वाली इंडस्ट्री पैदा हो गई थी। आपको डिजाइनर मास्क मिल रहे थे मार्केट में, कपड़े वाले मास्क मिल रहे थे, ट्रांसपेरेंट मास्क मिल रहे थे, अलग-अलग तरह के मास्क मार्केट में आने लग गए थे। उस टाइम जिन्होंने भी मास्क का बिजनेस किया उन्होंने अच्छा पैसा कमाया। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम आई, कोविड आया, कोरोना आया, उससे एक नीड निकली मास्क पहनना है, और वहाँ से एक नया इन्वेंशन हुआ कि हाँ भाई अलग अलग तरीके के मास्क बाजार में बेचे जा सकते हैं। ठीक है, इसी सेम कॉन्सेप्ट पे एआई डिटेक्शन टूल्स आए। नवंबर 2022 में चैट जीपीटी को लॉन्च किया गया और जब चैट जीपीटी लॉन्च हुआ तो लोगों ने भर भर के उससे कंटेंट लिखवाना शुरू कर दिया, यूट्यूब पे वीडियोस डालनी शुरू कर दी। और जब ऐसा कंटेंट मार्केट में बढ़ा तो वहां से एक और उसके ऑपोजिट चीज की डिमांड मार्केट में आ गई कि लोग जो इतना एआई का कंटेंट प्रोड्यूस कर रहे हैं उसको चेक कैसे करें। तब टेक कंपनीज ने एआई डिटेक्शन टूल्स को मार्केट में लॉन्च कर दिया, जो आपको कलर कोड्स और परसेंटेज में स्कोर बताने लग गए कुछ इस तरह से, और ये परसेंटेज और कलर कोड्स आपके सेंटिमेंट्स को हिट करने लगे। यहाँ मैं बड़ी-बड़ी कंपनीज की बात नहीं कर रहा, उनके लिए सारे मेथड्स, टूल्स, उनके लिए कंप्लीट पर्सपेक्टिव भी बहुत अलग होता है, डेफिनेशंस बहुत अलग हो जाती हैं, जो एक अलग पूरी एक वीडियो उस पर बन सकती है। यहाँ मैं बात कर रहा हूँ आपके और मेरे जैसे छोटे डिजिटल मार्केटर्स या ब्लॉगर्स के बारे में। हम लोग ऐसे परसेंटेज स्कोर्स और कलर कोड्स में फंस गए और ना जाने कितना टाइम एआई टेक्स्ट को ह्यूमन टेक्स्ट में कन्वर्ट करने में वेस्ट किया और कई लोग आज भी कर रहे हैं। जबकि गूगल ने फरवरी 2023 में ही कह दिया था कि उसे एआई कंटेंट से कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस एआई से लिखवाया हुआ कंटेंट यूज़र के लिए हेल्पफुल होना चाहिए और वो content as per Google's content publication guidelines के होना चाहिए। फिर भी लोग इन कलर कोड्स और परसेंटेज में फंसे हुए हैं और कई लोग तो एआई टेक्स्ट डिटेक्शन टूल्स को परचेज तक कर लेते हैं। बेसिकली वो करते क्या है, देखो, वो एक एआई टूल से कंटेंट लिखवाकर दूसरे एआई टूल से कहते हैं कि पता करो कि क्या ये कंटेंट एआई ने लिखा है। फिर अगर वो एआई टूल कहता है कि हाँ एआई ने लिखा है, तो फिर वो एक और एआई टूल से कहते हैं कि एआई टूल से लिखे कंटेंट को एआई टूल ने कहा है कि वो एआई वाला कंटेंट है, तो अब तुम इसे ह्यूमन रिटर्न कर दो। मतलब वही बात हो गई, एक चोर ने चोरी की और आपने उस चोर की कंप्लेंट दूसरे चोर से कर दी कि बताओ क्या चोरी चोर ने की है। चोर ने कहा हाँ की है, तो तुमने एक और चोर से कहा कि इस चोरी को छुपाना है, तो दूसरे चोर ने चोरी किए सामान पर दूसरी पैकिंग करके आपको दे दिया और आप खुश हो गए। और इस सब में बर्बाद क्या हुआ? आपका पीस ऑफ माइंड, आपका टाइम और आपका पैसा। जितना टाइम आपने किसी एआई से लिखे कंटेंट को ह्यूमन रिटर्न करने में वेस्ट कर दिया, उतने में तो आप खुद से लिख सकते थे और उसमें थोड़ी बहुत ग्रामेटिकल मिस्टेक्स जो हैं उनको ठीक करके अपना कंटेंट पब्लिश कर सकते थे। लेकिन आपने किया क्या, आपका टाइम सारा वेस्ट हुआ कि यार यहाँ पे तो रेड कलर आ रहा है बार बार, यार यहाँ पे तो 20% आ रहा है, 30% आ रहा है, मुझे इसको 100% करना है, मुझे यहाँ पे ग्रीन कलर लेके आना है, मुझे यहाँ पे दिखना चाहिए कि ह्यूमन रिटन कंटेंट है। और इस सब में आपका पूरा टाइम वेस्ट हो गया। अभी वीडियो एंड नहीं हुई है, अभी मैं आपको प्रैक्टिकली ये प्रूव करके दिखाऊंगा कि AI content detector tools words के मीनिंग को नहीं समझते। सिर्फ कुछ वर्ड्स या डॉट्स ऐड करने से ही कैसे AI detector tools AI content को ह्यूमन रिटर्न समझने लगते हैं और कैसे एआई टूल्स को डिफरेंट अलग-अलग प्रॉम्प्ट देकर बिना कोई भी ह्यूमन एलिमेंट ऐड किए AI content detector AI tool से लिखे कंटेंट में मिक्स्ड सिग्नल दिखाने लगते हैं कि कुछ कंटेंट ह्यूमन ने भी लिखा है और कुछ एआई ने। और इससे ये प्रूव होता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ इस बात पर फोकस करना है कि एआई से एक हेल्पफुल कंटेंट कैसे लिखवा सकते हो और एआई कंटेंट को ह्यूमन रिटन कंटेंट में कन्वर्ट करने में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना, पैसा वेस्ट नहीं करना। इस प्रैक्टिकल के बाद वीडियो एंड हो जाएगी, इसलिए मैं अभी बोल देता हूँ, अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक पहुँच ही गए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, अगर नहीं किया तो। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मेरे व्हाट्सएप चैनल का लिंक है, उसे ज्वाइन कर लेना और आप मुझसे इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करके मुझसे कनेक्ट भी हो सकते हो। और अगर आप एक वर्किंग क्लास हो, आपको Blogging में इंटरेस्ट है, आपको ऑनलाइन काम करने में इंटरेस्ट है, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, सोशल मीडिया, इन सब में इंटरेस्ट है, तो आप मुझसे पर्सनल मेंटरशिप भी ले सकते हो। इसके लिए आपको मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज करना है मेंटरशिप। तो चलिए अब देखते हैं कि प्रैक्टिकल क्या है। तो प्रैक्टिकल के लिए हम यूज़ कर रहे हैं zero G P T dot com को। ये एक ए आई डिटेक्टर टूल है। यहाँ पे आप जब अपना कोई कंटेंट पेस्ट करते हो तो वो बताता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं यही कंटेंट यहाँ पे एक वेबसाइट खुली हुई है मेरे पास रैंक ट्रैकर, इसका मैं यहाँ पे कंटेंट कॉपी करूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट करूँ और डिटेक्ट करूँ तो देखो ये आपको बताएगा कि जो ये कंटेंट है वो एआई रिटर्न है या फिर ह्यूमन रिटर्न है। अब जो मैंने आपको कलर कोडिंग की सारी साइकोलॉजी समझाई है वही पे सारे जितने भी एआई टूल्स हैं उसी पे काम करते हैं। आपको यहाँ पे बताते हैं अगर ह्यूमन रिटर्न है तो यहाँ पे ग्रीन सिग्नल आता है ज़्यादा से ज़्यादा, और पूरा ही ह्यूमन रिटर्न है तो यहाँ पे कोई भी सिग्नल नहीं आता, और फिर यहाँ पे परसेंटेज आता है, फिर यहाँ पे रेड हो जाता है पूरा का पूरा। अब इसी सारी साइकोलॉजी पे जो नए बिगनर्स हैं, अगर कोई चैट जीपीटी का यूज़ कर रहा है, किसी एआई टूल का यूज़ कर रहा है, और जब वो ऐसे आके चेक करता है यूट्यूब की वीडियोस देख देख के कि भाई कैसे चेक करना है, फिर वो परेशान होते हैं, फिर वो उसको ह्यूमन करने में लग जाते हैं, पूरा पूरा दिन उनका ख़राब होता है। तो ऐसा काम नहीं करना। क्यों नहीं करना अभी आपको पता चल जाएगा प्रैक्टिकल से, ठीक है। तो अब देखो हमने इस वेबसाइट को यहाँ पे इसका आर्टिकल यहाँ पे डाला और इसने बता दिया मुझे कि भाई ये एआई रिटर्न है। अगर मैं इसमें जस्ट कुछ डॉट्स ही यूज़ करता हूँ, ठीक है, मैंने आपको बताया था ऑलरेडी पहले अपने प्रीवियस उसमें लेक्चर में, अभी जो वीडियो आपने देखी उससे पहले, कि जो एआई टूल्स हैं, डिटेक्टर टूल्स हैं, वो नहीं समझते, सेंसलेस हैं वो, उनके उनको मीनिंग का नहीं पता कि भाई किस वर्ड का क्या मीनिंग है, वो बस डिफ्रेंशिएट करते हैं। उनके जो चार एलिमेंट मैंने आपको बताए, क्लासीफायर, एम्बेडिंग, परप्लेक्सिटी और बस्टीनेस, उसके बेसिस पे वो पूरे कंटेंट को चेक करते हैं कि इसके अंदर किस कौन सा एलिमेंट कितना है, और उसके बेसिस पे फिर उसको क्लासीफाई करते हैं। अभी देखो जस्ट मैंने इसमें सिर्फ डॉट्स ही ऐड किए हैं और सिर्फ डॉट्स ऐड करने से ही ये आपके मेरे इस कंटेंट को जो मैंने यहाँ पे पेस्ट किया है, इसकी जो परसेंटेज है इसको चेंज कर देगा।
ठीक है, अ, मैंने इसको डिटेक्ट किया, अभी 87% था शायद आई थिंक, है ना, और अभी 81% रह गया। सिर्फ डॉट्स लगाने से ख़त्म हो गया। इसने डॉट्स को क्या समझा कि देखो ह्यूमंस कैसे लिखते हैं, ह्यूमंस कई बार डॉट्स यूज़ करते हैं, कोई स्टोरी राइटिंग हो गया, कोई नरेशन हो गया, कोटेशन हो गया, वहाँ पे इस तरीके से डॉट्स यूज़ किए जाते हैं। तो इसके डेटाबेस के अंदर क्या स्टोर है कि जब भी ऐसे डॉट्स यूज़ होंगे तो उस कंटेंट को ह्यूमन रिटर्न वाले सेक्शन में डाल देना है, है ना। अब मैं यहाँ पे अगर और चीज़ें लिखूँ, जैसे ह्यूमंस ये यूज़ कर सकते हैं, अह यूज़ कर सकते हैं, ओह यूज़ कर सकते हैं, है ना, हे यूज़ कर सकते हैं, हे मैन, मतलब जो हम नॉर्मल अपने जनरल उसमें यूज़ करते हैं, है ना। या फिर यहाँ पे आप ले सकते हो आई एम नॉट, कुछ भी लिख दो, कुछ भी लिख दो, जो भी आपको समझ आ रहा है ना, कुछ भी लिख दो, अ, जो, अ, अपने नॉर्मल लैंग्वेज में यूज़ होता है, नॉर्मल बोलचाल की भाषा में यूज़ होता है, कुछ भी यहाँ पे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं, अ, जब कोई सरप्राइज़ होता है तो ओह लिख सकता है, है ना, या कोई ज़्यादा कोई क्यूट मोमेंट है तो ओ लिख सकता है, है ना, ओ लिख दिया मैंने यहाँ पे। ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें करके आप जब यहाँ पे दोबारा से चेक करोगे तो ये आपको बता देगा कि अब ये 63% पे आ गया। <laughs> देखा 88 पे था, 81 पे आया और अभी 63 पे आ गया। क्या मतलब है इस चीज़ का? इस चीज़ का मतलब है कि जो मैंने अभी इसमें डाला वो इसके डेटाबेस के अंदर स्टोर है कि जो आ हो गया, ओ हो गया, या और कोई ऐसी इमोशनल छोटे-छोटे वर्ड्स हो गए, मॉडिफायर्स हो गए, वो कौन यूज़ करता है? वो ह्यूमन यूज़ करता है। वो उसके डेटाबेस में स्टोर है कि वो ह्यूमन यूज़ करते हैं तो उसको ह्यूमन के उसमें डाल दो। अब इसे कोई मतलब नहीं कि इस पूरे जो कॉन्टेक्स्ट डाला है, जो कंटेंट दिया है, उसका क्या मतलब है क्या नहीं, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता उस चीज़ से, ठीक है। तो इससे ये प्रूफ, इस चीज़ का प्रूफ है ये कि भाई जो detectors हैं वो मीनिंगलेस, सेंसलेस हैं, उन्हें कुछ नहीं पता, अता पता कुछ नहीं है उनको। आप उसमें कुछ भी डालोगे वो उसको कैसे भी चेंज करके बता देगा, और यहाँ पे कभी भी फिक्स्ड रेटिंग नहीं देगा, है ना, कभी फिक्स्ड परसेंटेज नहीं दिखाएगा, उसको ऊपर नीचे करता रहेगा। अब मैंने इसमें कुछ भी सेंसलेस डाल दिया और उसने 88 से 63% कर दिया। अब नेक्स्ट मैं आपको बताता हूँ नील पटेल की वेबसाइट का। देखो अब ये भाई साहब ना बहुत ज़्यादा इसमें पॉपअप्स आते रहते हैं, अभी तो ठीक थी। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ नील पटेल ब्लॉग, तब आई थिंक मैं वहाँ पे पहुँच पाऊँगा, अदरवाइज़ तो इनके पॉपअप्स ही आने बंद नहीं होंगे। ठीक है, ये आ गया मैं ब्लॉग सेक्शन पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हम कोई भी इनका फॉर एग्जांपल एक कंप्लीट गाइड, अभी ये लेटेस्ट ही लिखा हुआ है, इसको चेक करते हैं, ठीक है। अ, इस पूरे कंटेंट को कॉपी को, अब नील पटेल को तो सब जानते हैं यार, नील पटेल ने टूल्स बनाए हैं, जैसे कि ऊबर सजेस्ट इनका टूल है, ठीक है, आंसर द पब्लिक इनका टूल है जो बहुत बड़े-बड़े ब्लॉगर्स यूज़ करते हैं, सजेस्ट करते हैं कि उसको यूज़ करो। अब ये नील पटेल खुद काफ़ी प्रमोट करते हैं कि भाई एआई का यूज़ करो अपने काम को फास्ट करने के लिए वगैरह वगैरह, बट वही चीज़ है अगेन कि आपको एआई से कंटेंट लिखवाना आना चाहिए, है ना।
तो इसके कंटेंट को हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे और देखते हैं कि इसमें क्या बताता है ये एआई की आ, क्या यहाँ पे परसेंटेज आती है, कौन सा कलर आता है। देखो यहाँ पर भी वही आ गया ना कि most of your text is AI generated, ठीक है। अब अब देखो ये इतने बड़े blogger हैं, इन्होंने डाल रखा है ना कंटेंट, कोई फ़र्क पड़ रहा है? ये चीज़ बता भी रहा है तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है? इससे क्या इनकी रैंकिंग ख़त्म हो जाएगी? नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? जैसा भी कंटेंट है, जो भी है, यूज़फुल है, बहुत डिटेल्ड है, इन डेप्थ है। कोई अगर पढ़ने बैठेगा तो उसे बहुत सारी चीज़ें अच्छे से समझ आएंगी, हेल्पफुल कंटेंट है। तो यही मेन फोकस है गूगल का, आप हेल्पफुल कंटेंट लिखो, फिर उसमें ये सब चीज़ें देखने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, ना एसईओ ज़्यादा करने की ज़रूरत है, ना आपको इन सब चीज़ों में पढ़ने की ज़रूरत है कि यहाँ पर रेड आ रहा है कि ग्रीन आ रहा है, है ना, उसमें अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखो पता क्या है, मुझे ये वीडियो बनाने की ज़रूरत ही इसलिए पड़ी क्योंकि मेरे बहुत सारे स्टूडेंट जो आप, मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, मैं पर्सनल मेंटरशिप देता हूँ, ठीक है, क्लासेस चलती हैं, live one to one classes चलती हैं जिसमें उनके डाउट्स लेता हूँ, बताता हूँ, उनको सारी चीज़ समझाता हूँ। वहाँ पे मुझे कई लोगों ने एक क्वेश्चन ये पूछ लिया कि सर अगर हम ऐसे काम करेंगे तो हम जब एआई टूल में जाएंगे, चेक करेंगे, वहाँ पे तो वो बता देगा कि एआई का लिखा कंटेंट है, फिर हम क्या करेंगे? भाई कुछ नहीं करना, आपका बताता बताता रहे, आपको सिर्फ ये देखना है कि जो टॉप रैंक्ड आर्टिकल है उससे बेटर लिखा है या नहीं लिखा है, उससे अच्छा उससे उससे अच्छा कंटेंट लिखा है या नहीं लिखा है, that's it, और कुछ नहीं चेक करना होता, ठीक है। अब ये नील पटेल के उसको भी बता रहा है कि एआई है, तो होता रहे, क्या फ़र्क पड़ता है नील पटेल को, इससे कोई फ़र्क पड़ जाएगा, ठीक है। अब देखो उसके बाद है हमारे पास गूगल। अब गूगल का ये ब्लॉग है, गूगल के ब्लॉग में भी हम कोई अगर यहाँ पे चेक करें तो जैसे five Google TV streamer features ये चेक कर लेते हैं, ठीक है। देखो जब भी जो गूगल जैसी वेबसाइट्स हैं, कंपनी जैसे सैमसंग हो गया, गूगल हो गया, है ना, सोनी हो गया, एप्पल हो गया, आप इनके आर्टिकल्स को देखोगे कभी यहाँ पे डाल के तो वो मोस्ट ऑफ द केसेस में ह्यूमन रिटर्न ही आपको दिखाई देंगे कि ह्यूमन रिटर्न आर्टिकल्स हैं। जैसे देखो ये ह्यूमन रिटर्न दिखाई दे रहा है, क्यों? क्योंकि गूगल है, सैमसंग है, ये अपने ही प्रोडक्ट के अपडेट्स पे लिखते हैं, ऐसी अपडेट जो अभी इंटरनेट पे अवेलेबल ही नहीं है, है ना। अब मान लो गूगल ने यहाँ पे अपने जो ये five Google TV streamer features जो बताए हैं, ठीक है, ये फीचर्स गूगल ने डाले और अपनी वेबसाइट पे लिस्ट कर दिए, ये इन्फॉर्मेशन अब गूगल पे पहुंच गई। अब इस इन्फॉर्मेशन को कोई और तोड़ मरोड़ के उल्टा सीधा कैसे भी रीड करके लिखता है, लिखवाता है किसी उससे, तब नहीं ये बताएगा कि एआई जनरेटेड है, है ना। ये तो किसी कोई ह्यूमन ही लिखेगा, क्योंकि एक एआई वो चीज़ लिख ही नहीं सकता जो अभी इंटरनेट पे अवेलेबल ही नहीं है, जिसका जिसका डेटा इसके पास है ही नहीं किसी एआई टूल के पास, ठीक है। चैट जीपीटी से अगर आप अभी बोलो कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको दूं तो मान लो आपके आपके सिटी में एक कबड्डी का मैच हो रहा है, ठीक है, उसमें एक टीम जीत गई, एक हार गई। अगर आप बोलो कि उस पर एक मैच, उस पर एक कंटेंट लिख दो, क्या वो लिख देगा कि किसने कितने स्कोर था, किस कौन कैसे जीता, कुछ लिख देगा, नहीं लिख पाएगा, क्योंकि वो इन्फॉर्मेशन उसके डेटाबेस में नहीं है। उसके डेटाबेस में तो दुनिया जहान का पुराना स्क्रैप किया हुआ डेटा पड़ा है, है ना, वेब अलग अलग वेबसाइट्स का। जो वेबसाइट बहुत लो क्वालिटी की है उनका डेटा भी है उसके पास, जो बहुत हाई क्वालिटी की है, उन हाई डोमेन अथॉरिटी की है उनका वेबसाइट भी है उसके डेटा है उसके पास, चैट जीपीटी के पास, दूसरे एआई टूल्स के पास, तो वो तो वैसे ही लिखेगा। तो जितनी भी ये गूगल जैसी वेबसाइट्स हो गई, बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हो गई, आप कभी भी इस चक्कर में मत पड़ना कि यार इनके कंटेंट तो ह्यूमन रिटर्न है पूरे पूरे, तो हमारे भी होने चाहिए। ऐसा नहीं है। उनका आप कंटेंट देखो ना, कंटेंट ही बहुत अलग है। अब ये गूगल नेस्ट के बारे में बता रहा है तो गूगल नेस्ट के बारे में ये वो चीज़ बताएगा ना जो इन्होंने अपने प्रोडक्ट में ऐड की हैं, और वो तो कहीं भी इंटरनेट पे नहीं मिलेंगी आपको पहले, वो तो सीधी इसकी वेबसाइट पे ही मिलेंगी, है ना। तो इस चीज़ को समझो। वैसे ही एप्पल हो गया, सैमसंग हो गया, अपनी और कोई नई कम और कोई बड़ी ऐसी कंपनी हो गई जो कुछ मैन्युफैक्चर कर रही है, बना रही है, तो वो अपने प्रोडक्ट के फीचर्स जो उन्होंने नए ऐड किए हैं वो चीज़ें उसमें डालेंगे ना, कहाँ पे कौन सी न्यूज़ है। अब न्यूज़ में मैं बात करूँ आपसे तो न्यूज़ कभी भी आ, आ, बनाई नहीं जा, मतलब बनाई जाती है न्यूज़, कभी रीराइट नहीं की जाती। अगर आपके कहीं पे कोई एक्सीडेंट हुआ है तो आप उसको तुरंत ब्रेक करोगे कि ये एक्सीडेंट हुआ है ना, उसमें कोई रीराइट करने नहीं बैठोगे कि भाई ऐसा हुआ था वैसा हुआ था। तो न्यूज़ भी, न्यूज़ का भी जो भी कंटेंट हो गया वो भी आपको मोस्ट ऑफ द केसेस में ह्यूमन रिटर्न ही मिलेगा, क्योंकि कोई चीज़ कहीं ब्रेक हुई है, फर्स्ट टाइम नॉलेज में आई है तो उसको फर्स्ट टाइम राइट किया जा रहा है, है ना, फर्स्ट टाइम राइट किया जा रहा है तो उसको फर्स्ट टाइम ह्यूमन ही राइट करेगा, एआई राइट कर ही नहीं सकता। तो इसलिए ऐसे कभी चक्करों में मत पड़ना कि कोई आपको दिखाए कि देखो इसका ह्यूमन रिटर्न है तो आपका भी ह्यूमन रिटर्न होना चाहिए। नहीं, इसका भी मैं आपको अभी प्रूफ दूंगा कि एआई रिटर्न का कंटेंट टॉप रैंक हो सकता है। देखो अब मैंने अगला एग्जांपल आपके लिए खोल के रखा है कि ये एचएसबीसी का कोई एक ये आर्टिकल है, इसको मैं यहाँ पे कॉपी करता हूँ और यहाँ पे इसको चेक करेंगे हम और देखेंगे कि ये बता रहा है कि एआई से जनरेटेड है, your text is likely generated by AI. मतलब इतना भी आता है ना तब भी कई लोग डर जाते हैं कि यार हाय ये क्या हो गया, अब मेरा कंटेंट कैसे रैंक करेगा। अरे मत देखो भाई, इन चीज़ों को मत देखो, मत देखो। बहुत बार मैं यही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ और आ, समझाने की कोशिश करता हूँ अपनी क्लासेस में भी और फर्स्ट टाइम वीडियो में भी ये लेके आया हूँ इसीलिए कि भाई इन चीज़ों में अपना टाइम वेस्ट मत करना। अब देखो मैं कैसे इस परसेंटेज के साथ खेलूँगा अभी, ठीक है, इस परसेंटेज के साथ खेलता हूँ। देखो ये कंटेंट ह्यूमन का लिखा हुआ था, ठीक है, और इसने बता दिया कि कुछ इसमें एलिमेंट हैं एआई के हो सकते हैं, ठीक है, होंगे, क्योंकि जो एचएसबीसी की इंफॉर्मेशन हो गई, एचएसबीसी इंडिया से रिलेटेड कोई डेटा हो गया वो इसके पास पहले से स्टोर होगा, उस डेटा को इसने इस, इस के साथ मैच किया और उसको बता दिया कि भाई यहाँ पे ये है। बट अगर मैं इस सारे कंटेंट को चैट जीपीटी को बोलूँ कि इसको रीराइट कर दे, कैसे कर दे रीराइट? ऐसे रीराइट कर दे कि मैं एक पाँच साल का बच्चा हूँ, मुझे भी समझ आए, तो इसने रीराइट करके दे दिया मुझे ये बहुत ही ईजी लैंग्वेज में। इसको मैं जाऊँगा यहाँ पे पेस्ट करूँगा और चेक करूँगा कि इसको क्या बताता है।
देखो इसको भी 42 बता रहा है, ठीक है। अभी मैंने फिर इसको बोला कि इसमें कुछ स्टैट्स ऐड कर दे, कुछ रियल लाइफ एग्जांपल ऐड कर दे फिर से, और फिर मैं इसको कॉपी करूँगा और फिर से यहाँ पे पेस्ट करूँगा। अभी सेम ही कंटेंट है, ठीक है, सेम ही वर्ड्स हैं, ठीक है। मैंने आपको क्या बोला था, वर्ड्स चेक करता है, अलग अलग करता है, तो वर्ड्स अभी तक सेम ही है, कुछ कुछ चेंज हो रहे होंगे, है ना। कोई कॉम्प्लेक्स वर्ड है उसको उसने ब्रेक डाउन कर दिया होगा लेस कॉम्प्लेक्स वर्ड में, सिंपल वर्ड में। 42 से कहाँ आ गया, 58 आ गया, ठीक है, 58 आ गया। अब देखो जो ये आपको दिख रहा है ना, ये स्टार स्टार, ये ट्रिपल हैश, अब जिसको पता नहीं मैं बता दूं, जो ट्रिपल हैश है वर्डप्रेस में शॉर्टकट होता है एच थ्री हेडिंग के लिए, ठीक है। और अगर यहाँ पे डबल हैश यूज़ करते हो तो ये डबल हैश शॉर्टकट होता है एच टू हेडिंग के लिए, ठीक है, वर्डप्रेस के अंदर। तो उस हिसाब से इसने लिख के दे दिया। अब अगर मैं इसको बोलूँ कि भाई जो ये बोल्ड वगैरह कर रखा है इसको हटा दे, प्लेन टेक्स्ट में दे दे मुझे, कुछ भी बोल्ड वगैरह कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह मत कर, तो इसने मुझे वो कंटेंट दे दिया। उसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पे डालता हूँ, पेस्ट करता हूँ, डिलीट करता हूँ, तो ये 58 से देखो कहाँ पे जाएगा, 61 पे चला गया, <laughs> ठीक है। सेम ही कंटेंट अभी तक हम इसको दे रहे हैं, ठीक है, वहाँ चला गया। फिर मैंने इसको बोल दिया कि भाई इसमें परप्लेक्सिटी को ऐड कर दे और बस्टीनेस को ऐड कर दे, सिर्फ इतना ही बोला है मैंने इसको, कोई फालतू अभी तक कोई बड़ा प्रॉम्प्ट नहीं दिया, कुछ नहीं दिया मैंने अभी इसको। 61.92% है, तो अब देखो कितना जाता है ये, अब ये जाएगा 37 पे, ठीक है। <laughs> सिर्फ क्या बोला मैंने, कैसे काम करता है, अब अब, अब लाइव आपको पता चला। आ, मैंने क्या बताया था, क्लासीफायर, परप्लेक्सिटी, एम्बेडिंग्स और बस्टीनेस, ठीक है। चार चीज़ें बताई थी कि इन चार चीज़ों के बेसिस पे एआई डिटेक्टर टूल काम करते हैं। जैसे ही मैंने चैट जीपीटी को बोला कि इसके अंदर परप्लेक्सिटी और बस्टीनेस ऐड कर दे, ठीक है, जैसे ही इसने ऐड किया 61 से सीधा कहाँ पे चला गया, 37 पे। तो आपको लगता है कि ऐसे एआई टूल्स जो detectors हैं इन पे भरोसा करना चाहिए, इन पे ट्रस्ट करना चाहिए? और ये जो प्राइसिंग इन्होंने यहाँ पे लिख रखी है कि आठ डॉलर उन्नीस डॉलर, ये वेस्ट करने चाहिए? कभी भी नहीं करने चाहिए भाई, कभी भी नहीं करने चाहिए। आपको इनके इस कलर पे, इस परसेंटेज पे जाना ही नहीं है, आपको सिर्फ अपना काम करना है। ये इस चीज़ पे फोकस होना चाहिए कि जो फर्स्ट पोजीशन पे रैंक कर रहा है आर्टिकल, उससे बेस्ट नॉलेज कैसे दूं, जो पहले पांच आर्टिकल्स हैं उन्होंने क्या चीज़ मिस की है और मैं अपने पूरे आर्टिकल में वो सब कुछ ऐड कैसे कर दूं। वो भले ही चाहे आप अपने खुद से लिख के करो, चाहे एआई से लिखवाओ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। अब इसका प्रूफ अगर मैं दूं आपको तो देखो मैंने यहाँ पे चेक किया हुआ है, एक कीवर्ड सर्च किया हुआ है, how to invest in bonds. अब ये मैंने पहले से करके रखा है क्योंकि आ, मैं आपके लिए बेस्ट एग्जांपल्स ढूंढना चाहता था। आप खुद से खुद से कर सकते हो, जो भी मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे, है ना, खुद चेक करके देखना। मैंने यहाँ पे चेक किया how to invest in bonds, ठीक है, ये मैंने सर्च किया और मेरे यहाँ मेरे पास यहाँ पे एक गवर्नमेंट का रिजल्ट आया, पहला गवर्नमेंट वेबसाइट का और दूसरा आया ब्लैक रॉक का। मैंने ब्लैक रॉक के आर्टिकल को ओपन किया, ये हमारे पास ओपन हो गया और इसका जो कंटेंट है इसको अब मैं चैट जीपीटी को दूंगा। आप मुझे गेस करके बताओ कि ये कंटेंट जो है chat GPT, sorry AI detector tool है जो, वो ह्यूमन रिटर्न बताएगा या फिर एआई रिटर्न बताएगा? गेस करके बताओ। चलो मैं तब तक यहाँ पे डिटेक्ट टेक्स्ट करता हूँ, तब तक आप गेस करो, कमेंट में लिखो। और ये आ गया 93.97 पर एआई का लिखा हुआ है। क्यों? लॉजिक समझो इसके पीछे क्यों? क्योंकि बॉन्ड्स की इंफॉर्मेशन ऑलरेडी पहले से सारे एआई टूल्स जो राइटिंग के टूल्स हैं उनके पास है। जिस तरीके से ये यूज़ हो रही हैं, इसमें यहाँ पे लैंग्वेज यूज़ हो रही है, instrumental, government, companies, certain type of bonds, ये म्यूनसिपल बॉन्ड्स, ये सब पहले से डेटाबेस में उसके है, अलग-अलग लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसने उठा के उसको उन वर्ड्स को मैच किया और बता दिया जस्ट, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे इसको बोल दूँ चैट जीपीटी को राइट फाइव ईयर ओल्ड, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हो, और इसको दे दो वो पूरा का पूरा जो भी इसने लिख के दिया था, और फिर इसको सर्च करो। क्योंकि देखो अब क्या होगा कि जो यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वर्ड्स थे ना जितने भी, उनको ये चेंज कर देगा, चेंज करके बहुत ही सिंपल वर्ड्स में आपको लिख के दे देगा, ठीक है। अभी मैं इतना ही चेक करके देखूं या फिर चलो पूरा हो जाने दो, ठीक है, जितना भी ये लिख के दे सकता है, जितना भी लिखेगा इतना लिखा है, इसको हम कॉपी करते हैं और यहाँ पे अभी देखो 93.97% है ना, अभी देखना कितना आता है, अभी आगे 87%, कम कर दिया ना इसने। तो वही चीज़ है भाई, ये नहीं समझते, ये सेंसलेस होते हैं, इनको नहीं पता कि कंटेंट कैसा आ रहा है हमारे पास, क्या आ रहा है, उसका मीनिंग क्या है, नहीं है। जो मेरे स्टूडेंट हैं उनको भी मैं कहना चाहूँगा, और जो नहीं हैं, जो सब्सक्राइबर हैं मेरे चैनल के, उनको भी कहना चाहूँगा कि भाई अगर एआई टूल्स का यूज़ करना है कंटेंट राइटिंग के लिए तो सबसे पहले कंटेंट राइटिंग समझो, उसके पिलर्स क्या हैं वो समझो, कंटेंट के स्ट्रक्चर्स क्या-क्या होते हैं वो समझो। क्योंकि आपको अगर कोई एक बंदा कोई प्रॉम्प्ट दे देता है कि भाई ये प्रॉम्प्ट है, इस प्रॉम्प्ट से आप आर्टिकल लिख सकते हो, तो उस प्रॉम्प्ट से अंधे होकर हर तरीके का आर्टिकल नहीं लिखा जा सकता। सेम प्रॉम्प्ट एक इन डेप्थ आर्टिकल के लिए, और वही प्रॉम्प्ट न्यूज़ लिखने के लिए, वही प्रॉम्प्ट कोई लिस्टिकल आर्टिकल लिखने के लिए, वही प्रॉम्प्ट कोई एफिलिएट का ब्लॉग लिखने के लिए, रिव्यू करने के लिए, वही सेम प्रॉम्प्ट जॉब लिस्टिंग के आर्टिकल्स लिखने के लिए नहीं यूज़ हो सकता। हर तरीके के कंटेंट के लिए हर तरीके का अलग-अलग प्रॉम्प्ट यूज़ होता है, और वो प्रॉम्प्ट आप खुद से बना सकते हो, ठीक है। किसी भी वेबसाइट पे जाओ, उसके जो टॉप रैंक्ड है उसके आर्टिकल को देखो, उसने क्या यूज़ किया है। फॉर एग्जांपल इसने छोटी सी हेडिंग यूज़ की है, ठीक है, फिर इसने यहाँ पे की टेक अवेज यूज़ किए हैं, टेबल ऑफ कंटेंट यूज़ किया है, फिर डेफिनेशन आ गई, ठीक है, और फिर लास्ट में देख लो कितने, पूरा देख लो कितने एच टूज़ यूज़ किए हैं, फिर इसमें चेक कर लो कि इसने कंक्लूज़न दिया है नहीं दिया है, कंक्लूज़न दिया है इसने, कंक्लूज़न के बाद इसने फैक्ट्स दिए हैं, एफ ए sorry FAQs के बाद इसने कंक्लूजन दिया है। तो जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है उसको as is as it is बोल दो चैट जीपीटी या किसी को भी कि भाई नील पटेल का ऐसा आर्टिकल है, उसको ऐसे ऐसे उसने लिखा है, ये ये उसने ईजी वर्ड्स यूज़ किए हैं, कर करके अपना एक प्रॉम्प्ट बना लो। कोई जॉब वाला लिखना है तो जॉब वाला का देख के बना लो, हिंदी का है तो हिंदी वाला देख के बना लो। भाई जो भी आपको दिख रहा है उसको ऑब्जर्व करो और एज it is उसको चैट जीपीटी को बोल दो कि भाई ये ऐसा ऐसा मुझे दिख रहा है और मुझे ऐसा ऐसा बना के दे दे। वो बना के दे देगा तुम्हें। तुम्हें किसी भी के पीछे भागने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे प्रॉम्प्ट दे दो, प्रॉम्प्ट दे दो, प्रॉम्प्ट दे दो। कोई नहीं देगा, देगा तो वो फालतू के प्रॉम्प्ट देगा तुम्हें, ठीक है। अपना एक्सपीरियंस कोई भी फ्री में शेयर नहीं करता। बहुत कम लोग होते हैं जिन्हें भरोसा होता है कि भाई मैं अपना एक्सपीरियंस फ्री में शेयर कर भी दूंगा तो मुझे उसका रिटर्न मिलेगा, उसका आरओआई मिलेगा फ्यूचर में। तो इन सारी चीज़ों को समझो और समझने के बाद अपने content creation पे ध्यान दो, ठीक है। कैसे आप, क्योंकि अगर आपको अच्छे से लिखना नहीं आएगा, आपको पता ही नहीं होगा कंटेंट का स्ट्रक्चर क्या होता है, तो आप अच्छे से लिखवा भी नहीं पाओगे और फिर ऐसी चीज़ों में उलझे रहोगे। अब यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल के लिए एक वेबसाइट ओपन की हुई थी स्टार्टिंग में। आ, देखो एग्जांपल दूँ लास्ट, इसके बाद हमारी वीडियो ख़त्म हो जाएगी। आई I know बहुत बड़ी वीडियो हो चुकी है और मेरे लेक्चर तो दो से तीन तीन चार चार पाँच पाँच घंटे भी हो जाते हैं कई बार क्लास में, ठीक है। बट यहाँ पे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक घंटे के अंदर सब कुछ समेट दूँ। तो देखो एग्जाम्पल ला, लास्ट एग्जाम्पल है, फिर उसके बाद आपकी वीडियो ख़त्म है, आप जाना और जो मर्जी आए करो जाके, ठीक है। एग्जाम्पल ये है, मान लो ये बुढ़े अंकल हैं, इनको बीस पच्चीस साल का एक्सपीरियंस है घड़ा बनाने का, और यहाँ पे एक ये लड़की है जिसको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कुछ नहीं पता घड़े बनाना क्या होता है क्या नहीं, कुछ भी नहीं पता। इन बुढ़े अंकल के पास सिर्फ और सिर्फ एक ये घुमाने वाला है और मिट्टी है और कुछ नहीं है, जबकि इस लड़की के पास सारे टूल्स हैं, वो सब टूल्स हैं जिनसे एक अच्छा घड़ा बन सकता है। ये सेम एग्जाम्पल मैं अपनी क्लास में बताता हूँ और यहाँ भी आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब मुझे बताओ कि कौन अच्छा घड़ा बनाएगा। ऑब्वियसली जिसके पास एक्सपीरियंस है वो ही अच्छा घड़ा बनाएगा, क्योंकि इनके पास एक्सपीरियंस है, इन्होंने कितने ही घड़े तोड़े होंगे, तोड़ टूटे होंगे, ख़राब हुए होंगे, उसके बाद ही अच्छा घड़ा बनाना सीखे होंगे, तो उनको पता है कि सिर्फ इस चक्के से और मिट्टी से कैसे अच्छा बर्तन बनेगा। जबकि इसके पास सब कुछ टूल्स हैं, लेकिन इस पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है, कोई पास्ट नॉलेज नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये चाह कर भी एक अच्छा घड़ा नहीं बना पाएंगे, क्योंकि इसको पता ही नहीं है टूल्स का यूज़ कैसे करना है। सेम वही कॉन्सेप्ट तुम्हारे blogging पे लागू होता है। अगर आपको पता ही नहीं है कंटेंट राइटिंग कैसी होती है, कितने तरीके की होती है, कैसे लिखा जाता है, तो तुम जितना मर्जी सिर मार लो दीवार में, तुम चैट जीपीटी जैसे किसी और एआई टूल से अच्छा एक आर्टिकल नहीं निकलवा सकते, ठीक है। तो पहले सीखो, समझो और उसके बाद टूल्स पे आओ। That's it. मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.